हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो मैं dr Anuj goswami आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, मलद्वार के अंदर जितनी बीमारियां हैं या इससे जुड़े जितने भी लक्षण होते हैं उन सबको समय समय पर हम आपके सामने लेके आते रहते हैं। और हमारी कोशिश ये होती है फ्रेंड्स कि मलद्वार के रोग को लेके समाज के अंदर जितनी भ्रांतियां फैली हुई हैं वो पूर्ण रूप से और हंड्रेड परसेंट खत्म हो सके। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो बनाने का मेरा मकसद है, मैं चाहता हूं कि एक ऐसा नुस्खा आपको दें जिससे आप अपने मलद्वार के रोगों से भी बचें, अपने मलद्वार को स्वस्थ भी रख सकें। तो ऐसा क्या करें जिससे आप अपने मलद्वार को पूर्ण रूप से और हंड्रेड परसेंट स्वस्थ रख सको। चलिए फ्रेंड्स, आज इसी टॉपिक को लेके बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मलद्वार को स्वस्थ रखने का ऐसा तरीका जिससे आप परमानेंट अपने मलद्वार को स्वस्थ रख सकते हो या आपको किसी भी तरह के कोई लक्षण है तो उनको बढ़ने से रोक सकते हो। आप सभी के घर पे नारियल का तेल जरूर होगा, वो पैराशूट कंपनी का हो सकता है, पतंजलि का हो सकता है या किसी भी एक्स वाई जेड कोई भी कंपनी हो, नारियल का तेल या घर के अंदर का बना हुआ नारियल तेल हो किसी भी कंपनी का, उसको आप मलद्वार के अंदर लगातार अगर लंबे समय तक मसाज करोगे, मसाज करने का तरीका, आपका मलद्वार है, पहले हल्का सा तेल को ऐसे लगाया, उसके बाद इसी फिंगर को लेके स्लोली स्लोली अंदर गए। मलद्वार की लगातार मसाज करने से, लुब्रिकेशन मिलने से, उसके चिकनेपन की वजह से आपका मोशन अगर हार्ड भी हुआ तो वो आप इजीली पास। हम हर वीडियो के अंदर बोलते हैं कि मलद्वार के रोगों के अंदर जायफल तेल सबसे अच्छा है। अगर जायफल तेल आपको मिलता है तो उसको लगाएं, नहीं तो नारियल का तेल सबके घरों के अंदर होता है, उसको आप आंख बंद करके ब्लाइंडली यूज कर सकते हैं। किसी भी तरह का साइड इफेक्ट, किसी भी तरह का नुकसान उसका नहीं है। इस तरह से आप अपने मलद्वार को पूर्ण रूप से स्वस्थ रख सकते हो और अपनी कोई बीमारी भी अगर आपको है तो उसको बढ़ने से रोक सकते हो। God bless you.